सोल यानी जो अश्विनी कुमार है, अश्विनी नक्षत्र है, that also represent electrical energy like a fire और लाइक अ एनर्जी जो एक स्पार्क करती है, किसी चीज को इनिशिएट कर देती है, राइट। लेकिन उसके बाद जब सोल एंटर हो गया, सोल और जीवा, ठीक है, आप देखिए सूर्य जो पिता है उसका हाउस कौन सा है, लियो, ठीक है, और जीव का हाउस कौन सा है, धनु। तो सोल जब जीव में प्रवेश करे और उसके इनिशिएशन के लिए हमें जो एनर्जी की आवश्यकता है, मार्स, एरीज साइन, ठीक है, तो जहां से वो एनर्जी की शुरुआत हो गई, यानी कि अब सीड आ चुका है और एक नई जर्नी सोल की स्टार्ट हो चुकी है, तो उसके जो अगले कुछ मंथ रहते हैं, जैसे एक बेबी एक वोम में रहता है, डिपेंडेंट हो जाता है, ठीक है, डिपेंडेंट हो जाता है, काफी टाइम रहता है, उसको कहते हैं कि भाई हमेशा प्रे करता है, हाथ जोड़ के रहता है एक बच्चा कि भाई कब मैं यहाँ से बाहर निकलूं, कब मैं दुनिया को देखूं, ठीक है। तो आफ्टर सम टाइम आठ नौ महीने बिताने के बाद वो बाहर निकलता है, यानी कि उसको उस कर्म से उस मुक्ति मिलती है, फ्रीडम मिलता है उसको। सो फ्रीडम एक अलग कंटेक्स्ट है और डिपेंडेंसी एक अलग चीज है। फ्रीडम is किसी चीज से फ्रीडम रखना, डिपेंडेंसी होता है, डिपेंडेंसी होता है जब आप दूसरों पे डिपेंड होते हैं किस चीज के लिए, डिसीजंस के लिए, ठीक है, कुछ टाइम के लिए कि जब आप एक परिपक्व नहीं। जैसे एक बच्चा, भरणी नक्षत्र के अंदर क्या चीजें आती हैं, भरणी नक्षत्र के अंदर वो वो स्कूल आते हैं, वो वो बच्चे आते हैं जिनको आप बहुत छोटे होते हैं, बहुत छोटे नर्सरी केजी वाले स्टूडेंट्स जो होते हैं बच्चे, क्योंकि उनको मोल्ड करना, उनको सिखाना है ना, वो डिपेंड है, वो भरणी का पार्ट है, ठीक है। तो ऑपोजिट नहीं है, शायद इसको आपने कुछ अलग तरीके से सोचा होगा कि भाई फ्रीडम और डिपेंडेंसी is two separate things, ठीक है। तो चलिए हम अश्विनी की शुरुआत करते हैं। अश्विनी नक्षत्र का स्टोरी मैंने उस रिकॉर्डेड वीडियो में आपको बताया हुआ है, ध्यान से उसको समझिएगा, ठीक है, क्योंकि स्टोरीज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं यहाँ पे कुछ आगे की चीजें भी बताऊंगा, लेकिन साथ साथ बेसिक और हम प्रैक्टिकल चार्ट के थ्रू समझेंगे, ठीक है। जैसे अश्विनी नक्षत्र आपका एरीज साइन से स्टार्ट होता है, ठीक है, एरीज साइन से जीरो डिग्री से स्टार्ट होकर के तेरह डिग्री बीस मिनट तक वो रहता है। हर नक्षत्र के चार चरण होंगे, ठीक है, चार पदाज जिसको हम कहते हैं, फोर पदाज, ठीक है। पहला पदाज हमेशा शुरुआत यहीं से करिए, एरीज में रहेगा, ठीक है, पदाज का मतलब, ठीक है, फिर टॉरस में रहेगा, फिर जेमिनाई में रहेगा और फिर कर्क में रहेगा, ठीक है। यानी तीन डिग्री बीस मिनट का एक चरण होता है, ठीक है। कोई भी प्लेनेट जब एरीज में बैठेगा, अश्विनी नक्षत्र के अंदर बैठेगा, तो उसके चार चरण हो जाएंगे, और वो उसके तरीके से बिहेव करेगा। या जनरल वो तो एक बहुत सबटल ये कह लीजिए कि डीप एक चीज हो जाती है जब हम नक्षत्र पदार्थ पे जाते हैं, लेकिन हम पहले उसकी प्लैनेटरी लॉर्डशिप, दो चीजें होती हैं नक्षत्रों में, एक आपकी प्लैनेटरी लॉर्डशिप कि हम उससे कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं, प्लैनेटरी लॉर्डशिप क्यों दी गई, भाई अश्विनी में केतु क्यों दिया गया, फिर भरणी में शुक्र क्यों दिया गया, ऐसे ही नहीं है। लोग कहते हैं कि प्लैनेटरी लॉर्डशिप से नहीं प्रेडिक्ट होता या उसका यूज नहीं है नक्षत्रों में, बिल्कुल है, प्लैनेटरी लॉर्डशिप का यूज है और डीटी का यूज है। तो अश्विनी कुमार का स्टोरी आप देखिए स्टार्ट होता है कि भाई सूर्य की वाइफ है संजना, है ना, संजना या सरनयु कहीं कहीं लिखा हुआ है। कहते हैं वो अपने पति सूर्य से बहुत दूर चली जाती है, है ना। क्यों चली जाती है? बिकॉज सन एक बहुत, सन की रेज बहुत ज्यादा है, उसके अंदर बहुत ब्रिलियंस है, उसको सहन ना करने की वजह से वो सोचती है कि मैं कुछ तपोबल से या अपनी तपस्या से कुछ ऐसी स्ट्रेंथ गेन करूं जिससे मैं इसकी हीट को बर्दाश्त कर सकूं, ठीक है। सो अब ये सिंबॉलिक है चीजें, इसको आप ध्यान से समझिए कि क्या हो रहा है। आपका विजुअलाइजेशन, आपका इमेजिनेशन काम करता है नक्षत्रों में। अब वो दूर चली गई, ठीक है। अब अपना क्लोन बनाया छाया, ठीक है, क्लोन बनाया क्योंकि विश्वकर्मा की बेटी हैं, तवस्तर भी जिनको हम कहते हैं, तो भाई वो एक्सपर्ट है creating the things, creating the clone, ठीक है। तो अब छाया को वहां रख के जाता है पत्नी, ठीक है, संजना, अपना क्लोन बना करके सूर्य के साथ। सूर्य को रियलिटी बहुत बाद में पता चलती है, लेकिन वो एक जब विश्वकर्मा के पास जाता है कि मेरी वाइफ कहाँ है, पत्नी कहाँ है, तो विश्वकर्मा कहते हैं कि आपका ब्रिलियंस इतना है कि वो चली गई आपको छोड़ करके, वन में चली गई। तो विश्वकर्मा जी ब्रिलियंस को कम करते हैं, उनकी कुछ रेज को निकाल लेते हैं सूर्य की, क्योंकि वो एक्सपर्ट है भाई। तो फाइनली जाके वो आ, संजना की खोज में जाते हैं, जहां वो एक आपके लिए कि म्यूल या मेयर शायद उसका फॉर्म लेके वहां पे रहती हैं। तो उनको देख करके सूर्य जो मार्तंड जिनको कहा गया है, वो भी एक हॉर्स या ये कह लीजिए कि मेल हॉर्स स्टीड है ना, उसका एक रूप फॉर्म क्रिएट करते हैं और दोनों फिर दे मेक रिलेशंस और कहते हैं वो ब्रीदिंग एक्सेस चेंज करते हैं आपस में, है ना। उससे जो पैदा होते हैं अश्विनी कुमार, ट्विंस पैदा होते हैं। अब याद रखिएगा कि Ashwini Kumar exchange of breathing से पैदा हुए हैं, यानी कि अश्विनी नक्षत्र का संबंध प्राण वायु से है, लाइफ ब्रीथ, लग्ना इज योर लाइफ ब्रीथ। इसीलिए कालपुरुष कुंडली का जो लगन है वो मेष राशि है, अश्विनी नक्षत्र जो ब्रीथ, क्योंकि किसी चीज की लाइफ की शुरुआत के लिए आपको ब्रीदिंग की, प्राण की जरूरत थी, प्राण वायु। तो अश्विनी नक्षत्र प्राण एंड अपान वायु, इनहेलिंग एंड एक्सहेलिंग को रिप्रेजेंट करता है। तो अश्विनी नक्षत्र जब एफ्लिक्शन में जाता है या जुपिटर अश्विनी नक्षत्र में बैठा हो, क्योंकि जुपिटर प्राण वायु को रिप्रेजेंट करता है, अगर वो गलत प्रभाव में हो तो आपको सफोकेशन, साइनस के इशू, ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आए, यानी कि प्राण वायु में प्रॉब्लम आ जाएगा। लगन भी जब आपका एफ्लिक्शन में होता है, because lagna is breathing and prana, so तब भी ये चीजें आपके साथ होती हैं, क्योंकि आपका डिस्टर्बेंस हो गया। ऐसे बच्चे जब पैदा होते हैं तो उनको दिक्कतें होती हैं शुरुआत में, ठीक है। अब अश्विनी नक्षत्र में सूर्य एग्जॉल्ट होता है, so there is a heat, heat है वहां पे। वैसे भी उनके पिता कौन है? सूर्य, तो हीट है अश्विनी नक्षत्र में, यानी कि एक ईगो भी है और हीट भी है। सो समटाइम्स अश्विनी नक्षत्र जब एफ्लिक्टेड हो जाए मंगल से, सूर्य से, राहु जैसे प्लैनेट से, राहु जैसा प्लैनेट बैठा हो अश्विनी नक्षत्र में तो वात रोग बढ़ाता है, बिकॉज वायु का कारक है। अश्विनी नक्षत्र अपने आप में प्राण और ब्रीदिंग को रिप्रेजेंट करता है, तो एक डिसबैलेंस, इम्बैलेंस क्रिएट करता है, ठीक है, क्योंकि रात राहु एरी प्लैनेट है। अब इसमें देखिए कि अश्विनी नक्षत्र में मैंने कहा एक ईगो है, एक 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 थोड़ा सा ये कह लीजिए कि हीट जरूर है। सो समटाइम्स जब आपका केतु फिफ्थ हाउस में हो, फोर्थ हाउस में कोई प्लैनेट बैठा हो अश्विनी नक्षत्र में, या लगन में बहुत सारे ऐसे प्लैनेट बैठे हों जो फायर हैं, तो कई बार, या वीनस बैठा हो अश्विनी नक्षत्र के अंदर, ठीक है, और उस नवांश में ऐसा चले जाए जैसे एरीज नवांश में चला जाए और वहां मंगल सूर्य का प्रभाव हो, या लगन कुंडली में ही मंगल सूर्य का प्रभाव उस अश्विनी नक्षत्र में बैठे हुए शुक्र पे आ जाए, तो क्या होता है, एम्ब्रॉय क्रिएट नहीं हो पाता। मतलब कि जीव की वो एनर्जीज बहुत ज्यादा फायर होने की वजह से वो क्रिएट नहीं हो पाया, पित्त बढ़ जाता है, एम्ब्रॉय क्रिएट नहीं होता ठीक से, फिर वो डेवलप नहीं होती चीजें। तो कई बार यहाँ पे मिसकैरेज और अबॉर्शंस देखे जाते हैं, ठीक है, अश्विनी नक्षत्र में। अब केतु देखिए, केतु चीजों को कनेक्ट करता है। हमेशा आपने सुना होगा केतु डिटैच करता है, but Ketu is like a bridge. Ketu सीढ़ी है, केतु रस्सी है जो दो चीजों, केतु वायर है, ठीक है। तो केतु कनेक्ट करता है चीजों को, और केतु के अंदर वो क्वालिटी भी है किसकी, स्प्लिट करने की, यानी कि पहले आपको अटैचमेंट देता है फिर डिटैचमेंट देता है, ठीक है ना। तो केतु के अंदर आप नेचुरल क्वालिटी रखें। अश्विनी नक्षत्र देखिए ट्विंस हैं, यानी कि वो स्प्लिट हो गई चीज। अपने अपनी आप थोड़ी सी वीडियो ऑन करके रखें, नहीं तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं अकेले बोले जा रहा हूँ ना।
तो अश्विनी नक्षत्र देखिए स्प्लिट हो गया, ट्विंस है वहां पे, सेपरेशन भी है, मदर फादर का सेपरेशन भी है, मिस्टीरियस कंडीशंस में पैदा होते हैं अश्विनी कुमार। सो अश्विनी नक्षत्र के अंदर मदर और फादर का सेपरेशन, बट वो हमेशा नहीं होगा, मैं आपको अभी प्रैक्टिकल चार्ट के थ्रू बताऊंगा, ठीक है। अब अश्विनी नक्षत्र एक लघु नक्षत्र है, लघु और क्षिप्र, क्षिप्र, क्षिप्र मतलब, और हर एक नक्षत्र की एक शक्ति होती है, तो इसकी शक्ति है शीघ्र व्यापनी शक्ति या शीघ्र व्यापनी शक्ति, यानी कि to to make, to reach the things quickly, यानी कि चीजों को जल्दी पाना या कहीं पर जल्दी पहुंचना, वो इस नक्षत्र की शक्ति है, अश्विनी नक्षत्र की। अब लघु, लघु का मतलब होता है जो लघु शॉर्ट पीरियड के लिए होता है, तो अश्विनी नक्षत्र में, यानी कि जब मैं नक्षत्र की बात करूंगा तो याद रखिए मैं लगन की नक्षत्र की बात कर रहा हूं, लग्नेश अगर इस नक्षत्र में हो या चंद्रमा इस नक्षत्र में हो या बहुत सारे प्लैनेट केंद्र या त्रिकोण में इस नक्षत्र में बैठे हो, मैं उनके ज्यादा प्रोमिनेंट इफेक्ट की बात कर रहा हूं। कैसे एनालाइज करते हैं हर प्लैनेट को नक्षत्र में, कैसे एनालाइज करते हैं हर प्लैनेट को नक्षत्र में, वो मैं आपको हिंट दूंगा नवांश के साथ, प्रैक्टिकल चार्ट के थ्रू मैं आपको बताऊंगा। नक्षत्र रटने की चीज नहीं है, याद रखिएगा, नक्षत्र सीखने की चीज है, ब्लेंड करने की चीजें हैं, इसमें आप रट नहीं सकते अच्छा नक्षत्र में ऐसा होता है, अच्छा अश्विनी नक्षत्र में फादर का सेपरेशन है, मदर का सेपरेशन, वो हमेशा नहीं होता। मैं उसके कुछ बताऊंगा कि अगर ये कंडीशंस आपको मिलती हैं तो डेफिनेटली आप चीजें प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि हाँ आपके फादर और मदर का सेपरेशन है या फादर की दो शादी है, because Ashwini has a duality, Ashwini nakshatra has a duality. Ashwini Kumar जो है दो पैदा हुए, एक नहीं दो। अश्विनी, अश्व यानी घोड़ों के मुख वाले, कुमार यानी यंग, यूथफुलनेस, ठीक है, हम इससे समझते हैं चीजों। अब लघु नक्षत्र है तो मैंने कहा यहाँ चीजें बहुत शॉर्ट के लिए होती है, जैसे शॉर्ट जर्नीज करना या चीजों को बहुत एकदम हेस्टनेस में या बिना सोचे समझे स्टार्ट कर देना, देन अरे बस छोड़ दीजिए। ज्योतिष स्टार्ट किया, पांच दिन पढ़ा और छोड़ दिया, दैट इज इस, ये इस, इस नक्षत्र का क्वालिटी है कि आपको कई बार इंडल्ज करता है चीजों में, एक्टिविटीज में आप बहुत एक्साइटेड रहते हैं, क्योंकि एरीज साइन है उसमें अश्विनी का नक्षत्र आ गया तो आप बहुत एक्साइटेड हैं, आप चीजों को कर लेते हैं फिर बाद में छोड़ देते हैं, बिकॉज ये लघु नक्षत्र है। क्षिप्र, जल्दी करना, जल्दी पहुंचना। सो ऐसे नक्षत्र वाले लोग जो पैदा होते हैं, लगन चंद्र या लग्नेश बैठा हो, तो उनके अंदर वो क्वालिटी पाया जाता है, ठीक है। एरीज साइन हिली एरिया को, फॉरेस्ट एरिया को रिप्रेजेंट करता है, तो ऐसे लोग जैसे एडवेंचरस होते हैं, हाइट की तरफ जाने वाले, हाइट पे चढ़ने वाले लोग, ठीक है, माउंटेन्स, माउंटेन्स या हिली एरिया की तरफ जाने वाले लोग, या वो लोग जो वो करते हैं ना, क्या बोलते हैं उसको, वो सुबह सुबह माउंटेनियरिंग बोलते हैं उसको, चढ़ते हैं ऊपर को, है ना। क्योंकि अश्व हाँ, क्योंकि अश्विनी कुमार के अंदर देखिए इसका जो सिंबल है, अश्विनी नक्षत्र का सिंबल है वो है हॉर्स, योनि भी मेल हॉर्स है, ठीक है।
ट्रैकिंग।
और तो हॉर्स की खासियत क्या है कि वो एक्साइटेड है, उसकी पहचान है मूवमेंट से। सो इस नक्षत्र को मूवमेंट से जोड़ा गया है, ठीक है ना। और इस नक्षत्र के हम ये चीजें भी बोलते हैं कि कई बार यहाँ पे एक स्टबर्ननेस है ना, हट्टी जो हो जाते हैं लोग कई बार अपनी बात को मानने वाले, तो वो कई बार हमें ईगो कम करना पड़ता है, यानी कि प्रॉब्लम देता है रिलेशनशिप में, प्रॉब्लम देता है ये नक्षत्र, डुअलिटी देता है, सेपरेशन दे सकता है, ठीक है। लेकिन ये हर केस में नहीं होगा, I will tell you अभी जब मैं पढ़ाऊंगा कि वो क्यों हो रहा है। कई बार देखिए सूर्य को पता भी नहीं चला, उनकी उनके साथ छाया रह रही है, उनको पता भी नहीं चला कि संजय ने अपना क्लोन क्रिएट कर लिया। तो कई बार अश्विनी नक्षत्र के अंदर चीजें छुपी हुई रहती हैं, और अश्विनी नक्षत्र के अंदर चीजें छुपी हुई रहती हैं थोड़े टाइम तक, फिर वो बाद में सडनली एक्सपोज होती हैं, ठीक है, बाद में पता चलता है। तो ईगो क्लैशेस भी होते हैं यहाँ पे। शुक्र अश्विनी नक्षत्र में अच्छे रिजल्ट नहीं देता अगर वो कर्क नवांश में चला जाए, या वो ऐसे नवांश में चला जाए जहां केतु बैठा हो, मून बैठा हो, ठीक है। दूसरा, जब भी हम देखेंगे नक्षत्र में तो हम ये देखेंगे कि भाई शुक्र अगर केतु के नक्षत्र में बैठा, अश्विनी नक्षत्र में, और केतु उसको देख ले, ठीक है, सो वो प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। और उसमें अगर कर्क नवांश में शुक्र चला गया तो आप कह सकते हैं कि आपके डुअल रिलेशनशिप है रहेंगे, डुअलिटी होगी, जल्दबाजी में शादी करना, जल्दबाजी में रिलेशनशिप में आना आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, ठीक है। बहुत सारी चीजें आपकी हिडन रह सकती है जो बाद में आपको पता चला है, ठीक है। यानी कि जो सेपरेटिव पार्ट है वो तब ज्यादा रहता है किसी अश्विनी नक्षत्र के अंदर अगर कोई प्लैनेट अश्विनी में बैठे और केतु उसको देखे, ठीक है। अब देखिए, हम्म, अच्छा, मैंने कहा ये मूवमेंट वाला नक्षत्र है, इसमें ट्रैवल होता है। चंद्रमा, चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र में है, चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र में हो, आप देखिए मून अगर अश्विनी नक्षत्र में होगा तो ऐसे लोगों को बदलाव चाहिए, ठीक है, समय समय पे बदलाव, यात्राएं, लिविंग प्लेसेस चेंज होना, हिली एरिया की तरफ रहना, या ऐसी जा, ऐसी जगह जहां पे हवा ज्यादा हो, सफोकेशन ना हो, क्योंकि अगर मून अश्विनी में बैठा हो और वो पीड़ित हो जाएगा तो ऐसे लोगों को प्रॉब्लम होता है कि इसका ब्रीदिंग इश्यूज होते हैं, ब्रीदिंग इश्यूज होते हैं।
ई एन टी इश्यूज हो सकते हैं, ear nose and throat. Ashwini Kumar, लेकिन अश्विनी नक्षत्र में पैदा हुए लोग ऐसी सर्विसेज में जा सकते हैं जो इमरजेंसी सर्विसेज होते हैं, है ना। आजकल के जो स्विगी में आप जोमेटो में आप ऑर्डर करते हैं या पोस्टमैन जो साइकिल पे आता है, दैट इज अश्विनी, अश्विनी नक्षत्र, है ना। ये is a part of Ashwini nakshtra जो आपके पास चीजें पहुंचा रहा है। Then it moving and coming, moving and coming, this is a part of Ashwini, ठीक है ना। दूसरा, ट्विंस भी होते हैं अश्विनी नक्षत्र, बिकॉज केतु का क्वालिटी भी है स्प्लिट करना, केतु का क्वालिटी भी है स्प्लिट करना, अश्विनी का क्वालिटी भी है स्प्लिट करना। तो लॉर्डशिप ऐसे ही नहीं मिली है, ग्रहों को जो लॉर्डशिप मिला है वो ऐसे नहीं मिला, उसमें बहुत सारी चीजें हैं कि उनके नेचर मैच करता है उस, उस पर्टिकुलर डीटी, उस पर्टिकुलर जो ग्रहों का जो करैक्टरिस्टिक्स, नक्षत्र का जो करैक्टरिस्टिक है। पता नहीं लोग कॉल क्यों करते हैं जब उनको पता है कि क्लास हो रही है और वो स्टूडेंट का कॉल। वन सेकेंड, मीटिंग आईडी ठीक था ना सबके लिए? इनवैलिड कैसे हो गया?
सर बिल, नहीं बिल्कुल बिल्कुल ठीक था सर, वो एट जीरो नहीं दिख रहा बहुत लोगों को।
सब, सब लोगों ने ज्वाइन किया।
हाँ, एट जीरो।
एट जीरो ना बहुत पास पास में, इसलिए मेरे को भी दो बार करना पड़ता है, तो इसलिए इनवैलिड दिख रहा होगा।
हम्म, okay okay, this is the problem. ये शायद इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है, इसलिए कॉल कर रहा। अच्छा, तो इसके अंदर क्या कहा हमने? ट्रैवल है। जैसे अश्विनी कुमार है, वो ट्रैवल करते थे, रिजोनेट करते थे लोगों को, यूथफुल। अश्विनी कुमार, कुमार मतलब यूथफुलनेस, तो रिजोनेट करते हैं या वो हर जगह पहुंच जाते हैं जहां पर लोगों को जरूरत होती है, ठीक है। और इसीलिए अश्विनी नक्षत्र जो नेटिव्स होते हैं, जिनका चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र में हो, लगन अश्विनी नक्षत्र में हो, लग्नेश अश्विनी नक्षत्र में हो, टेंथ लॉर्ड अश्विनी नक्षत्र में हो, तो वो बहुत सारे, बहुत बार डॉक्टर्स, आयुर्वेदिक डॉक्टर्स, ईएनटी स्पेशलिस्ट या हीलिंग से रिलेटेड, ज्योतिष से रिलेटेड कार्य करते हैं, लोगों को हील करने का, बियॉन्ड द बाउंड्रीज जाके। तो कई बार उनके कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं अपने सीनियर्स के साथ, बिकॉज वो कॉमन लोगों के लिए चीजें कर रहे हैं बियॉन्ड द लिमिट कि अरे आप कॉमन आदमी नहीं है, अथॉरिटीज कहती है कि आप कॉमन आदमी नहीं है, आपको बाउंड्रीज क्रॉस करके हेल्प नहीं करना चाहिए, ठीक है। लेकिन वो अश्विनी कुमार, अश्विनी कुमार का नेचर है, ठीक है। अश्विनी कुमार बहुत ट्रिक भी प्ले करते हैं। च्यवन ऋषि का स्टोरी मैंने बताया हुआ है आपको, उसको ध्यान से समझिएगा, ठीक है। ऋषि दधीची का स्टोरी मैंने आपको बताया हुआ है, उसको भी आप ध्यान से पढ़िएगा कि कैसे उन्होंने जो है सोमरस यानी कि सोम रस को प्राप्त किया, कैसे उन्होंने अमृत बनाना या सोमरस बनाना, क्योंकि they are fond of sweet sweetness, ठीक है। तो कई बार आपका सेवेंथ लॉर्ड जब अश्विनी में चला जाए तो आपको एक हीलर, आपका हस्बैंड, आपका पार्टनर एक हीलर हो सकता है, मूवमेंट में रहने वाला, फ्लक्चुएटिंग नेचर का, ठीक है। और आपका एक पास्ट लाइफ कनेक्शन भी शो करता है, स्पेशली आपका सेवेंथ लॉर्ड अश्विनी नक्षत्र में चला गया और सामने वाले के सेवेंथ हाउस में केतु बैठ जाए, सामने वाले के यानी कि आपके पार्टनर की अगर सेवेंथ लॉर्ड केतु में बैठ जाए तो हंड्रेड वन परसेंट आपका एक पास्ट लाइफ कनेक्शन बनता है अश्विनी नक्षत्र के अंदर। दूसरा, मैं जैसा मैंने कहा कि अश्विनी कुमार के पास एक हीलिंग पावर है, द हील पीपल, रिजोनेट किया उन्होंने, किसी को आंख नहीं तो आंख दी, किसी को कान दिया, सब चीजें की। तो आ, जो हमारे डुअल पार्ट हैं बॉडी के, जैसे हमारे नोज के दो जो होल हैं या कान है, हाथ है, उनको अश्विनी नक्षत्र रिप्रेजेंट करता है। सो समटाइम्स अगर ये अफ्लिक्शन हो गया तो आपको या आपके आसपास भाई बहन या पति, है ना, वो आप नक्षत्र प्लैनेटरी लॉर्डशिप देखेंगे तो आप देखेंगे कि उनको ई एन टी इश्यूज हो सकता है, ठीक है, ईयर नोज थ्रोट के इशू। अब दूसरा मैंने कहा कि ऐसे लोग जैसे पुलिस यूनिफॉर्म, क्योंकि आगे रहने की एक, एक लीडरशिप क्वालिटी होती है अश्विनी कुमार के अंदर, तो ये हीलिंग से भी जुड़ा हुआ है। और ये लोगों को एक ऐसा, जैसे भाई कुछ लोग बातों बातें करके, जोवियल नेचर होता है, बातें करके, बातों से हील करते हैं। मून इन अश्विनी नक्षत्र इन जेमिनाई नवांश, ठीक है, डुअलिटी है उसकी पर्सनालिटी में, उसको चेंज भी चाहिए समय समय पे। कर्क नवांश में चला जाए तो हंड्रेड वन परसेंट वो आदमी बदलाव ज्यादा है, उसके जीवन में बदलाव ज्यादा है। क्यों? क्योंकि एक तो अश्विनी नक्षत्र में पैदा हुआ और कर्क नवांश में चला गया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको जो है चार्ट के थ्रू बताता हूँ, ठीक है। देखिए ज्योतिष को जितना सरल हो उतने तरीके से आप इसको सीखिए, ठीक है। और ये मून, बस हम इतना ही जानेंगे, ठीक है। दूसरा एक और टेक्निक मैं आपको बता देता हूँ कि लगन, लगन येश या लगन में बैठा हुआ प्लेनेट अश्विनी में या मून अश्विनी में हो, तो आप ये देखिए, देखिए मून, सबसे बड़ा मिस्टेक लोग करते हैं कि वो चंद्र कुंडली से नहीं देखते हैं नक्षत्रों को। मून का प्लेसमेंट किस नक्षत्र में गया बहुत इंपॉर्टेंट है। मून कुंडली से देखना चाहिए कि कौन से प्लेनेट किस नक्षत्र में बैठे हुए हैं। क्यों? क्योंकि मेनली नक्षत्रों का कनेक्शन ही चंद्रमा से है। चंद्रमा की सताईस पत्नियों के बारे में आपने पढ़ा होगा, मून मूवमेंट करता प्रत्येक नक्षत्र में रहता है, तो इसीलिए चंद्रमा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरा, moon is your mind. Moon के अंदर वो एक रिटेंशन पावर होती है। जब आप, आपकी मृत्यु हो जाए, जब सोल निकल जाए जीव से, तो वही है मून के इंप्रेशंस, यानी कि आपके माइंड पे जो इंप्रेशंस रहे हैं। मून आपकी पास्ट लाइफ वासना को रिप्रेजेंट करता है, इसीलिए क्योंकि मून वो चीजें, वो टच, वो, वो डिजायर्स, वो यादें कैरी करता है, ठीक है ना। So moon has a retention power. For example, जैसे आप किसी पार्क से गुजर रहे हैं और आपने देखा आम है पेड़ पे, है ना, तो आपके माइंड में उसको खाने का आता है कि अरे आम है ना, तो आपके अंदर एक डिजायर क्रिएट होता है उसको खाने का। लेकिन वो डिजायर क्यों क्रिएट हो रहा है? आपको क्या पता है कि आम खाने की चीज है, आम मीठा होता है। ऐसा कोई फ्रूट हो जिसका आपको पता नहीं है, आप कभी भी उसकी डिजायर नहीं करते खाने की, आपको पता ही नहीं है कि वो फ्रूट है या वो मीठा है वो, ठीक है, क्योंकि आपने पास्ट में आम खाया है, पास्ट में आपने आम खाया है तो आपके अंदर वो डिजायर है, वो उसका टेस्ट पता है आपको, आपके अंदर वो मेमोरी है। सो मून के अंदर वो रिटेंशन पावर है। So moon has a past life vasanas, जितनी भी आपकी डिजायर्स रहती है, जितने जिस भी प्रकार के आप थॉट प्रोसेस क्रिएट करते हैं, सब आप कैरी करते हैं। तो मून का नक्षत्र बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसीलिए सबसे ज्यादा सबसे पहले मून किसके नक्षत्र में गया ये देखा जाता है चार्ट के अंदर, ठीक है। मून अश्विनी नक्षत्र में गया, सो ऐसे लोगों को के अंदर ज्यादा देर तक गुस्सा या ज्यादा देर तक सैडनेस रह नहीं सकता, क्योंकि लघु नक्षत्र है, शॉर्ट के लिए होता है। चाहेगा कि अरे मान लीजिए किसी की बीवी का चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र में है, तो उसकी बीवी कहती है मैं बोर हो रही हूँ यहाँ पे ससुराल में, मायके छोड़ाओ, मायके छोड़ाओ, जितने को छोड़ के आए उतने को फोन आता है मैं यहाँ भी बोर हो रही हूँ, मुझे लेके जाओ। क्यों? बिकॉज अश्विनी नक्षत्र को चाहिए स्पेस, ट्रैवल चाहिए, वो ज्यादा देर टिकता नहीं है। मैं क्या ना, लघु नक्षत्र है, किसी चीज को ज्यादा कंटिन्यू नहीं कर पाता, तो वो एक फ्लक्चुएशन है अश्विनी के अंदर, ठीक है। और उसको फिर सफोकेशन, उसको बड़े कमरे चाहिए, खुले कमरा चाहिए। क्यों? क्योंकि सफोकेशन होने के चांसेस रह जाते हैं। अगर आपकी वाइफ का या आपका सेवेंथ लॉर्ड चला गया तो आपको ईएनटी इश्यूज, मैंने कहा ये सब होते हैं, क्योंकि बैलेंस होता है, ब्रीदिंग से कनेक्शन है। तो आप ये जरूर देखा करें कि अश्विनी नक्षत्र में बैठा हुआ प्लेनेट आपको क्या सिखा रहा है, आपको सिखा रहा है कि आप ब्रीदिंग प्राणायाम किया करें।
तो जैसे जुपिटर वक्री हो जाए अश्विनी के नक्षत्र के अंदर तो ये साइनस के इशू, ठीक है, ये आपको ब्रीदिंग इशू देता है। राहु अश्विनी नक्षत्र में हो तो वात रोग दे सकता है, क्योंकि राहु उस चीज का है, प्लेनेट है वो। Extreme level of ego and anger देता है राहु, फ्लक्चुएट करवाता है, ठीक है। लेकिन भाई अश्विनी के पास, अश्विनी कुमार के पास रिजोनेट करने की पावर है, तो राहु इन अश्विनी मान लीजिए सेकंड हाउस में बैठा है तो अपने फेस या दूसरों को कैसे रिजोनेट कर सकता है, वो किस वे में रिजोनेट कर सकता है, किस वे में ब्यूटी, जैसे वो फेयर एंड लवली लगा के या वो करता है जो किसी की ब्यूटी को आर्टिफिशियली वो कर दे, that is Rahu in Ashwini. Ashwini nakshtra Ketu का नक्षत्र है, it has a connection with zoology, biology, microscopic analysis, to study the human nature, environment nature, ये सब इसमें कनेक्टेड है। तो Rahu in Ashwini sometimes make biotechnology, ठीक है ना। अभी मैं बात कर रहा था मून के नक्षत्र की, तो आप ये देखा करें कि मून या लग्नेश या लगन किसके नक्षत्र में है। जैसे मान लीजिए चंद्रमा अश्विनी में हो या ये मंगल यहाँ अश्विनी नक्षत्र में है, लास्ट के चरण में है, ठीक है, लास्ट के चरण में है। लास्ट के चरण में पहला चरण एरीज, दूसरा चरण टॉरस, तीसरा मिथुन, चौथा और तीन डिग्री बीस मिनट, तीन डिग्री बीस मिनट, ये सब ऐसे होते हैं, ठीक है। इनको जब आप चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको तेरह डिग्री बीस मिनट आएगा, ठीक है। दस डिग्री से तीन, तेरह डिग्री बीस मिनट में इसका मंगल है यहाँ पे, ठीक है, और लगन भी इसी के अंदर है, तो अश्विनी प्रोमिनेंट हो गया पर्सनालिटी, अश्विनी प्रोमिनेंट हो गया। अब मैंने जो अभी कहा कि चंद्रमा अश्विनी में हो, लग्नेश या लगन अश्विनी में हो, तो जहां पर भी केतु होगा डायरेक्ट कनेक्शन है वो उस हाउस, उस हाउस की कारक तक तो उस हाउस से आपका कुछ कनेक्शन है पास्ट का, डायरेक्ट कनेक्शन बना देगा। वो चीजें विजुअलाइज होती हैं आपके जीवन में, आपका इंटरेस्ट आता है, आपको सपने आना उस चीज के, आपको वो चीजें विजुअलाइज होना प्रोमिनेंट हो जाता है। जैसे लग्नेश और लगन अश्विनी नक्षत्र में केतु बैठा अष्टम में, प्लानिटरी लॉर्ड को देखिए, तो इस व्यक्ति को नेचुरल इंटरेस्ट जाएगा एट्थ हाउस रिलेटेड मैटर्स में, ज्योतिष हो गया, हीलिंग हो गया, ऑकल्ट हो गया, स्पिरिचुअलिटी हो गया, इन सब में जाएगा, चीजों को सर्च रिसर्च में जाएगा।
मान लीजिए चंद्रमा किसी का बैठा है लगन में, या मंगल बैठा हो लगन में अश्विनी नक्षत्र में, केतु बैठ गया पंचम भाव में, तो उसको विजुअलाइजेशन होगी चीजें फिफ्थ हाउस से related, natural connection with the child, natural connection with the education. ऐसा लगेगा कि वहां पे चीजें कंप्लीट नहीं हुई है। यानी कि अश्विनी नक्षत्र में कोई प्लैनेट बैठा हो तो आप देखिए केतु कहाँ चला गया, वहां चीजें अधूरी छूटी हैं, इसीलिए आपका विजुअलाइजेशन और इंटरेस्ट वहां पे जाएगा, आपको लगाव देगा। बल्कि कई बार अगर लगन लग्नेश अश्विनी में बैठा हो, केतु पंचम में हो, तो कई बार ऐसे लोगों को अपने चाइल्ड सपने में दिखते हैं, या बच्चे सपने में दिखेंगे, बच्चों से लगाव हो जाता है, या ऐसे दिखेगा कि आपकी एजुकेशन कंप्लीट नहीं हुई है, आप पेपर में बैठे हुए हैं, ठीक है ना। तो इस व्यक्ति के चार्ट में अश्विनी नक्षत्र में मंगल बैठा हुआ है, अश्विनी का ही राइजिंग है, ठीक है, केतु गया अष्टम में, तो अष्टम भाव से जुड़ी चीजें समथिंग उसको बहुत अर्ली एज में अट्रैक्ट कर लेंगी। फिफ्थ में गया हो तो मंत्र शक्ति, मंत्र उच्चारण, दीक्षा, उस सब में जाएगा। और अश्विनी का इंटरेस्ट का पूरा इफेक्ट किस पे आएगा? बच्चों पे आएगा, जो अश्विनी नक्षत्र का नेचर है, बच्चों पे आएगा, उनकी पर्सनैलिटी में आएगा, ठीक है ना। तो ये समझ में आ गया टेक्निक क्या है। ये हर नक्षत्र के लिए लगेगा, लेकिन केतु के नक्षत्र में ज्यादा इसीलिए लगता है क्योंकि केतु पास्ट लाइफ से जुड़ा हुआ नक्षत्र है, पास्ट की चीजों को कैरी करता है, कनेक्ट करता है पास्ट की चीजों से, ठीक है ना। अब मैंने एक टेक्निक और बताया कि आपका अश्विनी नक्षत्र में प्लैनेट बैठा हो, सेवेंथ लॉर्ड अश्विनी में बैठा हो, मून अश्विनी बैठा हो, और आपके लाइफ पार्टनर का जिससे शादी हो रही हो उसका सेवेंथ हाउस में केतु हो या लगन में केतु, ये सबके लिए एप्लीकेबल होगा। वहां पे एक टेलीपैथिक कनेक्शन, एक पास्ट लाइफ कनेक्शन बन जाता है, ठीक है ना। अब मंगल, अब आप देखिए राशि कैसी है, मेष राशि कैसी राशि है, चर राशि है। क्या है इसके अंदर? इसके अंदर फ्लक्चुएशन है भाई, इसके अंदर इंपेशेंट है क्योंकि मंगल का मूल त्रिकोण राशि, अब उसमें अश्विनी आ गया तो ये व्यक्ति लीडर बने, आगे आगे रहने वाला, चलेगा तो तेज तेज चलेगा, ट्रैवल करने वाला, लेकिन इमरजेंसी सिचुएशंस में काम करने वाला। तो ये व्यक्ति डिप्टी एसपी है, ठीक है ना, ये व्यक्ति पुलिस ऑफिसर है।